नमस्कार, मैं अनुशील ओझा और आप देख रहे हैं the buzz story. आज हम आए हैं होम्योपैथिक क्लिनिक में, विनोद्स क्लिनिक में। चलिए जानते हैं इनसे कि होम्योपैथिक का क्या अभी इलाज मौजूद है corona महामारी के समय। तो चलिए जानते हैं। तो चलिए डॉक्टर सर से ही पूछते हैं कि क्या होम्योपैथिक के और इलाज हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, होम्योपैथिक को आप किस तरह से देखते हैं सर ये कोविड महामारी के समय?
होम्योपैथी कोविड केसेस में भी काफ़ी हद तक कॉम्बैट करने, कोविड से कॉम्बैट करने में हेल्पफुल है। अभी रिसेंटली जो सेकेंड वेव थी उसमें मैंने बहुत सारे प्रिस्क्रिप्शन के कोविड को लेके, जो आईसीयू में है, जो वेंटिलेटर पे है, और सबने नहीं बट बहुत से लोगों ने अच्छा कम बैक किया, जिसमें से दो तीन का आई थिंक आप लोगों ने फेसबुक वगैरह पे देखा होगा, थोड़ा सा वायरल भी हुआ था। वहाँ हज़ारीबाग एंड रांची में कुछ पेशेंट में अच्छा इम्प्रूवमेंट आया था। बट होम्योपैथिक में एक चीज़ और दिक्कत क्या है, आप लोग का व्हाट्सएप होता है ना, व्हाट्सएप पे जैसे सेकेंड वेव के दौरान चला था एस्पिडोस्पर्मा क्यू, इसको लेने से आपकी जो ऑक्सीजन कंसंट्रेशन लेवल है ना, एस पी ओ टू बोलते हैं, उसको फॉल होने में ये रोकता है, उसको इस इंक्रीज़ करने में मदद करता है। बट ऐसा नहीं है। तो हम लोगों ने सबको बोला था कि आप ऐसा नहीं करिए, ठीक है आप दीजिएगा तो कोई साइड इफ़ेक्ट वैसा नहीं है, बट इसके भरोसे रहना उचित नहीं है। उससे बेहतर है कि आप अपने होम्योपैथिक डॉक्टर, जो भी आपके फैमिली डॉक्टर हैं, उनसे मिल के और पर्टिकुलर उस सिम्टम या उस केस के लिए जिस पोजीशन पे अभी पेशेंट है उसके लिए मेडिसिन अगर लें तो ज़्यादा बेटर होगा।
सर, आम तौर पे लोग आयुर्वेदिक और होम्योपैथिक में काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं, आप इसके बारे में क्या बताएंगे सर?
हाँ। देखिए, आयुर्वेदिक पद्धति जो है ये क्रूड फॉर्म में बेस्ड है, जो सबसे हमारी पुरानी सभ्यता में से है आयुर्वेदिक। उसमें क्या करते हैं, जैसे सपोज मर्क्यूरी, मर्क्यूरी से जो भी मेडिसिन वहाँ पे बनती है उसको क्रूड फॉर्म को ट्राइचुरेट करके, मतलब उसको बहुत कम अंश आप उसका लेते हैं, ट्राइचुरेट करने से वो पाउडर बनता है, उसके बाद दवाई बनती है उससे, बट फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ी सी मात्रा में वो रहती है। और होम्योपैथिक में क्या होता है ना, जनरली अपने लोग सिक्स या थर्टी पावर में इसको लो पोटेंसी बोलते हैं। अगर सिक्स या थर्टी तक भी देखेगा ना तो जो क्रूड फॉर्म है मेडिसिन के जो क्वालिटी है वो इतनी सूक्ष्म हो जाती है, इतनी डायनेमिक हो जाती है कि सिर्फ प्रॉपर्टी रहती है अकॉर्डिंग टू लॉ, उसमें law, Homeopathic law.
According to homeopathic law. Okay.
और ये चीज़ आजकल तो देखा भी गया है ना, आप ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से भी बताया गया कि बियॉन्ड एवोगैड्रो नंबर, जो कि हमारा ट्वेल्व पावर है, वहाँ तक एवोगैड्रो नंबर से चलता है। ट्वेल्व के बाद भी मेडिसिनल प्रॉपर्टी उसमें मिली है। तो ये काफ़ी दो साल पहले हुआ था, काफ़ी एक चेंजिंग एस्पेक्ट था होम्योपैथी के लिए, साइंटिफिक होम्योपैथी के लिए।
तो सर साइंटिफिक होम्योपैथिक जैसा आपने अभी एलाबोरेट किया कि ये कितना अलग है आयुर्वेद से, सर इसको हम कोरोना महामारी के समय कैसे देखते हैं?
देखिए, होम्योपैथिक का सिद्धांत है कि लॉ ऑफ सिमिलर्स, ठीक है, सिमिलिया सिमिलिबस क्यूरेंटर हमारा एक प्रिंसिपल है। मतलब जिस सेट ऑफ सिम्टम आपको अभी है, उसी सेट ऑफ सिम्टम के ड्रग चूज़ करने पड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद वो ड्रग, ये डॉक्टर पे डिपेंड करता है कि एक्चुअली पेशेंट में वो क्या चीज़ देखते हैं जिससे वो सिलेक्शन ऑफ ड्रग करते हैं। ये बहुत वास्ट चैप्टर है, बट नॉर्मली ऐसा करते हैं कि जैसा भी आपको लक्षण दिखा देता है उस लक्षण पे आधारित होम्योपैथिक मेडिसिन एक डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, होम्योपैथिक डॉक्टर। उससे प्रिस्क्राइब करने के बाद उस बीमारी से या उस सेट ऑफ सिम्टम से निकलने में पेशेंट को मदद मिलती है। अब उनकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है या उनका क्या शक्ति मिलता है ये अलग बात है, बट होती तो है।
सर हमारे दर्शक the buzz story के, आप उनको क्या संदेश देना चाहेंगे महामारी के दौरान?
महामारी के दौरान उनको यही संदेश देना चाहेंगे कि अगर ज़रूरत नहीं हो तो अपने घर में ही रहें, ज़्यादा किसी से मिले नहीं और एक दूरी बना के रखें। सपोज़ आप किसी के आपको जाना भी पड़े तो आप एक दूरी बना के, या अगर मिलते भी है तो सैनिटाइज यूज़ करिए, कपड़े अच्छे से उसको साफ़ रखिए, बस थोड़ी सी हिदायत चाहिए बस इससे निपटने के लिए। और काफ़ी पर, कुछ लोग होते हैं काफ़ी परेशान होते हैं, जैसे दवाइयाँ इकट्ठी करके रख लेंगे, सिलेंडर्स इकट्ठी करके रख लेंगे, बट जिसको जेन्युइन ज़रूरत होती है उसको घट जाती है। तो ऐसा ना करें। हमारे सरकार ने सारा कुछ फैसिलिटी किया हुआ है, तब तो सेकंड, अब सारा कंट्री का देख लीजिए और हमारा रिकॉर्ड देख लीजिए, आपको अंतर दिख जाएगा।
स्टॉक्स मतलब अपने तरफ करके ना रखें।
हाँ, वो नहीं रखना चाहिए, वो नहीं रखना चाहिए। सिलेंडर स्टॉक कर लिए, मेडिसिन स्टॉक कर लिए, तो क्या होता है ना, जिसको जो सही में नीडी है, जिसको अभी ज़रूरत है, और एक है तो जिस जिसको ज़रूरत पड़ सकती है, तो जिसको ज़रूरत पड़ सकती है वो स्टॉक ना रखें। ऐसे भी जैसे एक घर में अगर चार पांच लोगों को सिम्टम आया है तो ज़रूरी नहीं कि सबका उसी आ, उसी वेरिएंट से सबको एक ग्रसित है। इसमें से कुछ ही वेरिएंट है जो हानिकारक है। आप भी सुने होंगे कि इतने लोग एडमिट हुए हैं, उसमें से दो परसेंट पाँच परसेंट केस फैटेलिटी हुआ, सब तो नहीं मर गए। हमारा मेडिकल सिस्टम इतना तो काम कर रहा है, जबकि सबसे अच्छा मेडिकल सिस्टम इटली का माना गया था, वहाँ का मेडिकल सिस्टम फेल हो गया, तो अपने लोग कहाँ आते इंडिया में? फिर भी देख लीजिए कितने अच्छे से लड़ाई किया। ठीक है, बहुत सारे लोग चले गए, हमारे बहुत निजी लोग भी गए हैं, लेकिन ऐसा मेडिकल, ऐसा आपदा में ऐसा होता है, सब चीज़ें ख़राब होने लगती है। बट अभी तो बहुत ठीक है। अभी थर्ड वेव की आशंका थी अगस्त लास्ट तक, देखते राखी भी है, तो राखी में भी ज़्यादा इधर उधर जाके या ज़्यादा गेट टुगेदर ना करें, भाई अपने बहनें अपने भाइयों को राखी बांधे और घर पे ही रहें, सुरक्षित रहें।
तो देखा आपने, ये थे डॉक्टर साहब जो होम्योपैथिक का इलाज करते हैं और इन्होंने बताया कि होम्योपैथिक किस तरह से बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए कोविड महामारी में। धन्यवाद। मैं अनुशील ओझा। हमारी खबरों को the buzz story के पेज पर जाकर लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। अगर इस वीडियो को आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।